सब्सक्राइब करना ना भूले तो आईए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो यहाँ पे तो सबसे पहले जो सब्सक्राइब को दोनों कि दोनों मोबायल आपको 6199-99 स इसकाइब को से चर्ण डाइनंट प्री के बात का बरूवाइल ऑरश उद्युआ जाएजके और दौनों की दिस्प्लेखे साइजिए वह बात कर लें तो सबसे पहले आपको बात मैं बोलो infinix की तो 6.52 इंच का आपको infinix की डिस्पले देखने को मिल जाएगी और उसी के साथ आपको मिल जाएगी 6.52 इंच की यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी और यहां पर स्टोरेज 32GB आपको देखने को मिल जाएगी दोनों के मोबाइल में 6000 में 6999 वाली रेंज लोगे तो आपको 32GB वाला रॉम देखने को मिल जाएगा और 8 Megapicture का आपको मिलेगा इंफिनिक्स स्मार्ट फाइए का जो फ्रंट कैमरा है वह 8 Megapicture का देखने वाला इसका जो फ्रंट कैमरा है आपको देखने को मिलेगा वह है 8 Megapicture बट यहां पर आपको रियल्मी C20 का जो कैमरा है वह आपको मिलने वाला है 5 Megapicture तो कैमरे के मामले में मुझे लग रहा है कि इंफिनिक्स यह फ्रंट कैमरा बैस्ट है इसका क्योंकि ज्यादा MPR आपको मिल जाता है जो Megapixel हो जाता है और दूसरी बात करें हम लोग प्राइमेरी कैमरा की जो पीच बैक कैमरा उसकी तो दोनों के दोनों मुबाइल में 8 Megapicture का जो आपको इंफ सबसे के साथ flashlight देखने को मिल जाएगी तो camera back camera में भी आपको realme जो बैस्ट नहीं लगेगा पड़ियाव इंफिनिक्स सबसे बैस्ट है तो यहां पर डिस्प्ले तो आपको दोनों equally मिलने वाली तो दोनों दिख रहे होगे किसमे क्लीरिटी जादा है तो वह बात करें तो आपको इंफिनिक्स मेरे हिसाब से यादा अच्छा लग रहा होगा क्योंकि इंफिनिक्स बहुत बढ़िया है कैमरा भी बढ़िया मिल रेंज भी बढ़िया है और यह साइड से आप लोग नीचे की साइड से जारे अपस निकाल सकते हो बट इन्फिनिक्स में बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं इंफिनिक्स में बहुत कम दिये हुए आपको और देख लेते हां तो यहां पर यह भी हो रहा है तो आप नीचे से स अर्ली से कर लेते हैं हम लोग डिक्लेर एक चली में क्या रहने वाली है तो यहां पर दिखा दिया मैंने सबकुछ यहां पर पूरा डिटेल रिव्यू कर दिया है और इसका जो 18 वाल्ट का आपको चारजर मिल जाएगा इसके अंदर ही बॉक्स के अंदर तो दोनों के दोन स्ञेयों मिलेंगा तो आईए अपने यहां पर फिस्करते को कह और मिलते अगले वीमर आपको मबाइल पसंद आए तो ले सकते हो अपने को पसंद अट करना ना